Tejashwi Yadav को तो केवल क्राइम से वास्ता है, क्राइम को लेकर के बोलते हैं और जब ऐसा कोई बात होता है तो वो भाग जाते हैं। विधानसभा का सत्र चलता है, वहां आवाज उठाना रहता है तो भाग जाते हैं। कोरोना का काल आता है तो भाग जाते हैं। चमकी बुखार में लोग मरते हैं तो वो भाग जाते हैं मैदान छोड़ के। बंद होता है किसानों के लिए तो उसमें वो भाग जाते हैं। तो उनको केवल बोलना है, करना कुछ नहीं है।
नमस्कार, मैं हूं देवांशु, आप देख रहे हैं News4Nation. दरभंगा में लूटकांड को हुए 24 घंटे बीत गए हैं, लेकिन अपराधियों की धरपकड़ अब तक नहीं हो पाई है। तो Tejashwi Yadav लगातार ट्वीट्स पे ट्वीट्स कर रहे हैं। उनके नए ट्वीट्स आए हैं कि bihar में महाजंगल राज की धमक जो है वो आ चुकी है। हमारे साथ बात करने के लिए BJP के प्रवक्ता प्रेम रंजन पटेल है। क्राइम को लेकर Tejashwi Yadav लगातार एक्टिव मोड में है और सरकार को घेर रहे हैं।
Tejashwi Yadav को तो केवल क्राइम से वास्ता है, क्राइम को लेकर के बोलते हैं और जब ऐसा कोई बात होता है तो वो भाग जाते हैं। विधानसभा का सत्र चलता है, वहां आवाज उठाना रहता है तो भाग जाते हैं। कोरोना का काल आता है तो भाग जाते हैं। चमकी बुखार में लोग मरते हैं तो वो भाग जाते हैं मैदान छोड़ के। बंद होता है किसानों के लिए तो उसमें वो भाग जाते हैं। तो उनको केवल बोलना है, करना कुछ नहीं है। जहां तक अपराध की बात है तो सरकार की नीति है जीरो टॉलरेंस की। हम अपराध पर किसी कीमत पर समझौता नहीं करेंगे, अपराधियों को किसी कीमत पर बकसने का काम नहीं करेंगे। और मुख्यमंत्री लगातार समीक्षा बैठक कर रहे हैं। उन्होंने पदाधिकारियों को दिशा निर्देशित किया है कि अगर जरूरत पड़े तो स्पेशल टीम बनाइए और अपराधियों को खोज निकालिए। कोई भी अपराधी या संगठित गिरोह नहीं रहना चाहिए, हर हाल में उस पर कार्रवाई होना चाहिए।
साथ ही Tejashwi Yadav कहते हैं लूट से बनी लुटेरी सरकार में लुटेरे और गुंडों की अपार बहार है।
ये जनता का जो विश्वास है उस पर उन्होंने जो है से आवाज उठाई है। जनता इसका फैसला करती है, जनता बदला लेती है। जनता के खिलाफ उन्होंने बोला है, जनता ने जनादेश दिया है एनडीए की सरकार बनाने के लिए, एनडीए के पक्ष में दिया है। एनडीए पर उनको विश्वास था, उनको सेवा पर विश्वास था, काम पर विश्वास था, विकास पर विश्वास था, उस पर मोहर bihar की जनता ने लगाया है। और उन्होंने कहा है जनता को की लूटने का, जनता वोट करती है, ये दूसरा कोई नहीं करता है। और उसको उन्होंने कहा है कि लूटा है, तो जनता को अगर लुटेरा तेजस्वी कहेंगे तो यही जनता उनको सदन में पहुंचाई है, विपक्ष का नेता बनाई है, उससे भी जो है से उनको हटाने का भी काम करेगी।
चलिए, ये थे BJP के प्रवक्ता प्रेम रंजन पटेल। फिलहाल क्राइम जो है वो bihar में बढ़ चुका है। दरभंगा लूटकांड में अब तक गिरफ्तारी नहीं हो पाई है। इसको लेकर bihar की सियासत गर्म है। आरोप प्रत्यारोप लगाए जा रहे हैं। आरजेडी के तरफ से लगातार हमला बोला जा रहा है कि नीतीश कुमार कहीं ना कहीं क्राइम कंट्रोल करने में फेल है। तो वहीं BJP की तरफ से कहा जा रहा है कि लगातार सीएम नीतीश कुमार समीक्षा बैठक कर रहे हैं और इसका असर भी दिख रहा है। जो अपराधी हैं वो बचेंगे नहीं, वो कानूनी शिकंजे में ज़रूर आएंगे। फिलहाल अभी तक के लिए इतना ही। आप देखते रहिए News4Nation.